नंदुकुमार बगेल को 14 दिनों की न्याई खिरासत में जील भीजा गया है नंदुकुमार बगेल को रायपुर की पुलिस ने आगरा में गिरफतार कर कोट में पेश किया था जहां से उन्हें न्याई खिरासत में भीजा गया है नंदु कुमार बगेल पर एक वर्ग विशेश की खिलाफ चिपड़ी करने का आरोप है उनकी खिलाफ केस दर्श किया गया था जिस पर कारवाई की गई है आपको पता दे कि नंदु कुमार के बयान पर सीम भुपेश बगेल ने घुस्ता जाहिर करते हुए ट्वीट करते हुए एक लिखा था कि कानून से उपर कोई नहीं सामाजिक सौहार्थ बिगारने की अनुमती किसी को नहीं दी जा सकती चाहे वो मेरे पिता ही क्यों नहों नंदु कुमार बगेल की ग्रफतारी पर पूरो मंत्री राजिश मोडत ने कहा है कि यह सब राजनितिक नौटं की है उत्तर प्रदेश में जाकर नंदु कुमार बगेल ने एक समाज के लिए बयान दिया यूपी सरकार कही गिरफतार न कर ले इसलिए 36 गड़ सरकार ने अपना जाल बिछाया है